हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज 7.1 करेंगे, चैप्टर 7 FRACTIONS, और इसका क्वेश्चन नंबर हम थ्री देखेंगे। Question number three, replace box in each of the following by the correct number. जैसे हमें ये फ्रैक्शन दिया गया है और इसके इक्विवेलेंट हमें ये दिया गया है कि इस फ्रैक्शन में डेनोमिनेटर में क्या आएगा। तो डेनोमिनेटर में क्या आएगा तो हम कैसे करें, हम करेंगे कि टू को हम किससे मल्टीप्लाई करें। देखिए टू से टू बाई सेवन, टू छोटा है और हमें बड़ा नंबर दिख रहा है यहाँ पे न्यूमरेटर में, ठीक है। तो हम देखेंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कि हम टू को कितने से मल्टीप्लाई करें कि एट आ जाए। तो टू को दो, दो एक, दो का टू का टेबल पढ़ेंगे हम, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो चौक आठ, यानी कि हम फोर से मल्टीप्लाई करें ऊपर और फोर से मल्टीप्लाई करें नीचे। जब हम ऊपर डिवाइड मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें नीचे भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो दो चौक आठ, तो सात चौक अट्ठाईस, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा अट्ठाईस, ट्वेंटी एट। अब बी पार्ट हम देखेंगे कि फाइव बाई एट और इसका न्यूमरेटर हमें दिया हुआ है टेन, यानी कि फाइव से ज़्यादा है ये नंबर। तो हम फाइव में कितने से मल्टीप्लाई करें कि टेन आ जाए, तो हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो नीचे भी हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच दूनी दस आ गया, तो ऐसे ही आठ दूनी सोलह आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सिक्सटीन। ऐसे ही थ्री बाई फाइव है तो इसमें न्यूमरेटर पूछा हुआ है, डेनोमिनेटर में ट्वेंटी दिया है, तो फाइव को किससे मल्टीप्लाई करें कि ट्वेंटी आ जाए, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस। तो फोर से नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो हम ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे, तो तीन चौक बारह, तो यहाँ बॉक्स में क्या आ जाएगा बारह। अब देखिए यहाँ पे दिया है फोर्टी फाइव अपॉन सिक्सटी। अब क्या है, ये बड़ा नंबर है और मिल रहा है हमें क्या, छोटा नंबर। तो फोर्टी फाइव को किससे डिवाइड करा जाए कि फिफ्टीन आ जाए। तो देखो फोर्टी फाइव को हम किससे डिवाइड करें, तीन एकम तीन, तीन पंजे पंद्रह, यानी कि डिवाइडेड बाई थ्री करा गया है, है ना। फोर्टी फाइव को, फोर्टी फाइव को थ्री से डिवाइड करो, तीन एकम तीन, एक बचा पंद्रह उतारा, तीन पंजे पंद्रह। तो थर्ड फोर्टी फाइव को हमने थ्री से डिवाइड करा तो हमारे पास कितना आया फिफ्टीन। तो हमने ऊपर डिवाइड करा है तो हम नीचे भी डिवाइड करेंगे, यानी कि तीन एकम तीन, तीन दूनी छः और ज़ीरो, यानी कि सिक्सटी को हम थ्री से डिवाइड करेंगे, तीन दूनी छः और ये ज़ीरो बचा तो ये ज़ीरो यहाँ आ जाएगा, तो ट्वेंटी। तो इसका आंसर क्या हो गया फिफ्टीन बाई ट्वेंटी। तो लास्ट पार्ट है हमारा एटीन बाई ट्वेंटी फोर। अब हम देखेंगे कि यहाँ पे राइट साइड में हमारा फोर आ रहा है, यानी कि छोटी संख्या आ रही है, तो हम ट्वेंटी फोर को किससे डिवाइड करें कि फोर आ जाए, तो फोर का टेबल पढ़ेंगे, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस, चार छः चौबीस, यानी कि हम यहाँ छः से डिवाइड करें तो ये हमारा फोर आ रहा है। जब हमने नीचे छः से डिवाइड करा है तो हम ऊपर भी हम सिक्स से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फोर को सिक्स से डिवाइड किया तो फोर आ गया और एटीन को सिक्स से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री। तो हमारा इसका आंसर क्या हो गया, इस पार्ट का answer three by four, right. तो जब हमें इक्वलेंट में हमें बड़ा नंबर दिखे तो हम मल्टीप्लाई करेंगे और जब इक्वल में न्यूमरेटर या डेनोमिनेटर जो भी हो हमें छोटा नंबर दिखे राइट हैंड साइड में तो हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।